Hello, welcome to Legal Awareness web series. Constitution series में Article 1 से 11 तक हम वीडियो बना चुके हैं। हमारी प्लेलिस्ट से आप देखें, अपनी मेमोरी को रिफ्रेश करें। अब मेरे व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स बार-बार लिखते रहे कि constitution सीरीज रिज्यूम की जाए। मैं समझता हूं कि Bhagat Singh के बर्थडे से बेहतर कोई चीज़ नहीं हो सकती जब हम constitution सीरीज को दोबारा रिवाइव करें। मुझे नहीं मालूम क्यों लोग ये समझते हैं कि देशभक्ति करिकुलम में पढ़ाकर किसी को देशभक्त बनाया जा सकता है। ये बात तो सही है कि देशभक्ति का ताल्लुक अंतरात्मा से है, ये तो एक वैल्यू सिस्टम है। उस वैल्यू सिस्टम में आप राष्ट्र से हैं, राष्ट्र आपसे नहीं है। और जिस तरीके से Bhagat Singh के मामले में हम लोग पॉलिटिक्स कर कर एक वोट बटोरने की कोशिश करते हैं, वो अच्छी चीज़ नहीं है। तो आज हम अपनी constitution सीरीज अपनी भावभीनी श्रद्धांजलि Bhagat Singh को देकर Article 12 से शुरू कर रहे हैं। लेकिन Article 12 की बात आते ही मुझे फिर से एक श्रद्धांजलि देनी पड़ रही है बड़े अफसोस के साथ अपने पीएचडी स्कॉलर कुमार कार्तिकेय को। कार्तिकेय की ये किताब जो उनकी पीएचडी पर बेस्ड है, मेरे दूसरे पीएचडी स्कॉलर और नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी उड़ीसा के अब रजिस्ट्रार प्रोफेसर योगेश प्रताप सिंह ने एडिट कर दी है। किताब को डेडिकेट किया गया है कार्तिकेय की मदर कुमुद तिवारी जी को। उनको हम सब प्यार से मम्मी कहते हैं। हम लोगों को अपने बेटे की तरह मोहब्बत, अ, से पेश आती हैं। हमारी हर बीमारी दुख दर्द में फ़ोन करती हैं, ख्याल रखती हैं। बड़ी मजबूत और बहादुर औरत हैं जिन्होंने ज़िंदगी में बहुत बड़ी बड़ी एडवर्सिटीज़ देखी। पहले पति का देहांत हुआ, फिर बेटी का हुआ, फिर बेटे का हो गया, जो एक वास्तव में भारत माँ को सिंबलाइज करती हैं कि उनके चेहरे पर शिकन नहीं, वो हैं हमारी मम्मी, कुमार कार्तिकेय की मम्मी। तो आइए अब Article 12 पर बात कर लेते हैं। वो बच्चे जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में बैठते हैं वो बार-बार मुझे कहते हैं कि आप किसी तरह अपनी constitution सीरीज को रिवाइव कीजिए, क्योंकि ये हमको सिविल सर्विसेज में और जुडिशल सर्विसेज में और इंटरव्यूज में हेल्प करती है।
देखिए, Article 12 पहला आर्टिकल है जो पार्ट थ्री ऑफ constitution है, जो फंडामेंटल राइट से डील करता है। वास्तव में कोई संविधान बनाया ही जाता है राज्य की शक्तियों पर अंकुश लगाने के लिए। ये आइडिया है संविधानवाद का, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का। जो सरकार है और राज्य है वो एक हो गए हैं। वास्तव में तो सरकार राज्य का हिस्सा है। एक स्टेट होने के लिए आपके पास डिफाइंड पॉपुलेशन होनी चाहिए, डिटरमिन्ड टेरिटरी होनी चाहिए, एक सरकार होनी चाहिए और संप्रभुता या सॉवरेंटी होनी चाहिए। तो स्टेट अलग है, सरकार अलग है, लेकिन सरकार और स्टेट मिल गए हैं क्योंकि सरकार ने स्टेट को डोमिनेट कर लिया, क्योंकि स्टेट के अंदर सारी शक्तियाँ निहित हैं, इसलिए स्टेट पावरफुल है और power corrupts, absolute power corrupts absolutely. तो ये जो इतनी पावरफुल एंटिटी है, 1984 पढ़िए जॉर्ज ऑरवेल की तो आपको पता चलेगा ये स्टेट बिग ब्रदर क्या क्या करती। अभी पेगासस को लेके बात चल रही है, सर्विलियंस करती। इसको लॉ बनाने का भी अधिकार है, लॉ को इंप्लीमेंट करने का भी अधिकार है, जजेस को भी यही अपॉइंट करती है, आर्मी भी इसके पास है, सीबीआई, आईडी, रॉ, सब इसकी एजेंसीज। लोगों ने स्टेट को इंपावर किया सोशल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए, और अब लोग चाहते हैं कि ये जो पावरफुल स्टेट है इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। तो स्टेट को कंट्रोल करने के लिए कहा गया कि लोगों के कुछ मौलिक अधिकार हैं, वो अधिकार राज्य की शक्तियों पर अंकुश हैं। They are limitations on the power of the state. ये इंसानियत की एक अजीम जंग रही है, एक वसवसा रहा है कि पहले उसने राज्य को बनाया ताकि उसकी समाज में लॉ एंड ऑर्डर आ जाए, उसने ही राज्य को शक्तियाँ दी और उसके बाद उसी को राज्य को कंट्रोल करना है ताकि राज्य उसके अधिकारों का उल्लंघन ना करे। इसलिए आप देखिए कि जो पहला आर्टिकल आ रहा है फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर में, वो स्टेट के बारे में है।
अब State की कोई परिभाषा नहीं दी है। मैंने देखा कि चंद लोगों ने जो वीडियो बनाए, उन्होंने कह दिया कि Article 12 बताता है what is state. ये बात गलत है। Article 12 ये नहीं बताता what is state, क्योंकि अगर ये प्रश्न होता तो उत्तर होता कि State उसे कहते हैं। यहां बता रहा है Article 12 कि State में कौन-कौन इंक्लूडेड है। ये एक इलस्ट्रेटिव डेफिनेशन है, ये एक एग्जॉस्टिव डेफिनेशन नहीं है। जैसे कि बेसिक स्ट्रक्चर को Supreme Court ने नहीं बताया कि बेसिक स्ट्रक्चर किसे कहते हैं, बल्कि Supreme Court ने सिर्फ ये बताया कि बेसिक स्ट्रक्चर में ये ये इंक्लूडेड। राज्य को लेकर तो बहुत थ्योरीज रही। पहले कहा गया कि ईश्वर ने राज्य को बना दिया, किसी को राजा और किसी को रंक बना दिया। फिर माइट थ्योरी आई और उन्होंने कहा नहीं, State ऑफ नेचर में जिसके मजबूत कंधे थे उसने औरों को दबा लिया और वो राजा बन गया और बाकी प्रजा बन गए। जब इंसान का दिमाग और डेवलप हुआ तो उसने कहा ये दैवी थ्योरी ऑफ ओरिजिन और ये माइट थ्योरी ऑफ ओरिजिन सही नहीं है, कुछ मेरी से होनी चाहिए राज्य को बनाने में। तो हॉब्स, लॉक और रूसो ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी बना दी और ये कहा कि State ऑफ नेचर में मैन नास्टी, सेल्फिश, ब्रूटिश और शॉर्ट था, और वो उस व्यक्ति के पास गए जो उनमें सबसे कॉम्पिटेंट था और उससे कहा कि तुम हमारे अधिकारों का, तुम हमारी प्रॉपर्टी का, हमारी जानों का, की रक्षा करो और जो कुछ तुम कहोगे वो हम करेंगे। और इस तरह एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट से State बनी। बहुत सो ने कहा कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट के वक्त मौलिक अधिकार सरेंडर कर दिए गए। मॉडर्न थ्योरीज ये कहती हैं कि अधिकार सरेंडर किए ही नहीं जा सकते, इसीलिए पूरी थ्योरी एक निकली जो मैं आपको Article 13 में पढ़ाऊंगा। वेवर ऑफ fundamental rights नहीं है, किसी को यह अधिकार नहीं कि वो ये कह दे कि मैंने अपने मौलिक अधिकार को वेव कर दिया। Article 12 को समझते हैं। ये कहता है in this part unless the context otherwise requires, the state includes the government and parliament of India and the government and the legislature of each states and all local or other authorities within the territory of India or under the control of government of India. यानी भारत के बाहर भी अगर कोई अथॉरिटी है, भारत की सरकार के अगर वो कंट्रोल में है तो वो State है।
State के विरुद्ध आप जाएंगे fundamental rights की वायलेशन में। जो लोग पब्लिक इंटरेस्ट लॉयरिंग करना चाहते हैं, जो लोग अपने अधिकारों के लिए अदालतों में जाना चाहते हैं, इस वीडियो को देखें और समझें। आप ज्यादातर राज्य के विरुद्ध मौलिक अधिकारों के उल्लंघन में जाते हैं writ jurisdiction में। इसलिए राज्य क्या है आपको पता होना चाहिए। जिसके विरुद्ध आप जा रहे हैं क्या वो State है? अगर वो State है तो आपकी पिटीशन एक्सेप्ट की जाएगी। आपने पहली हर्डल क्रॉस कर ली। ये तो आसान है कि पार्लियामेंट और सरकार State है, State असेंबली और राज्य सरकार State है। रियल झगड़ा तो लोकल और अदर अथॉरिटीज में है। अदर अथॉरिटीज का क्या मीनिंग है? ये पूरी थीसिस जो कुमार कार्तिकेय ने की, इसमें अदर अथॉरिटीज का बड़ा डिटेल डिस्कशन है। पहला शब्द आ रहा है इन this part, यानी पार्ट थ्री के लिए ये State की डेफिनेशन है। अगर State के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो ये डेफिनेशन नहीं है। अगर State की लायबिलिटी होनी है, टॉर्शस लायबिलिटी, कंपनसेशन क्लेम करना है State से, तो ये डेफिनेशन नहीं है। ये डेफिनेशन पार्ट थ्री के लिए है और जब आप डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में जाएंगे तो Article 37 आपसे कहेगा कि यही डेफिनेशन पार्ट फोर के लिए भी है। देखिए इस डेफिनेशन की ब्यूटी। पार्ट फोर में कहा गया कि state shall endeavour to make a uniform civil code, राज्य एक समान नागरिक संहिता, यकसा सिविल कोड बनाने की कोशिश करेगा राज्य। तो क्या कोई म्युनिसिपैलिटी एक यकसा सिविल कोड बना सकती है? क्या कोई कॉरपोरेशन जो State होगी Article 12 के तहत, क्या कोई वो यकसा सिविल कोड बना सकती? ये बड़े अहम संवैधानिक मुद्दे हैं। Legal Awareness Web Series को मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको इन संवैधानिक मुद्दों पर सही जानकारी मिले। बड़ा डेवलपमेंट हुआ कि ये अदर अथॉरिटीज का मीनिंग क्या है। एक प्रिंसिपल इजिस्डम जेनेरिस का है। कानून में अगर कोई वर्ड्स स्पेसिफिक आए और उसके बाद कोई जनरल वर्ड आया तो उस जनरल वर्ड को कैसे इंटरप्रेट किया जाए।
अगर मैंने ये कहा अपनी बीवी से कि तुम ब्रेड, एग, जैम, बटर ले आओ और कोई चीज जो तुम चाहो ले आओ, और उसने जाकर एक नौ लखा हार खरीद लिया और आपके क्रेडिट कार्ड से नौ लाख रुपए कट गए और आप घर में देख के उसे बेचैन हो गए। जब आप आए तो आपने कहा भाई मैंने तो ये सब बोला था। उसने कहा नहीं, आपने ये भी तो कहा था और any other thing you want, I wanted a Naulakha हार। बात ब्रेकफास्ट से रिलेटेड चीजों की हो रही थी, जेवरात से रिलेटेड नहीं। इसलिए ये जो अदर अथॉरिटीज है इसको इंटरप्रेट करेंगे उस कॉन्टेक्स्ट में जो वर्ड्स पहले आ चुके हैं। कैसे तय हो कि कोई अदर अथॉरिटी स्टेट है या नहीं? जूरिस्प्रूडेंस इस पे डेवलप हुआ है। एयरपोर्ट अथॉरिटी आर डी शेट्टी का केस है, R D Shetty versus airport authority of India. Justice Bhagwati ने छह टेस्ट ले डाउन किए। अगर यह देखना है कि जिसके विरुद्ध हम जाना चाहते हैं अदालत में वो स्टेट है, तो पहले खुद तय कर लें कि वो स्टेट है या नहीं। सबसे पहले यह देखें कि उसकी क्या पूरी शेयर कैपिटल गवर्नमेंट के पास है। अगर सरकार का पैसा उसमें लगा है तो इसका मतलब वो स्टेट है। दूसरा यह देखें कि क्या सरकारी मदद उसमें इतनी आती है कि ज्यादातर खर्चा सरकार बियर करती है। तीसरी चीज ये देखें कि क्या ये कोई कंपनी है, कॉरपोरेशन है, पीएसयू है जिसको सरकार ने मोनोपोली स्टेटस दिया है। कई ऐसी चीजें हैं जिनमें सरकार की मोनोपोली रही है। स्टेट ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन, अब तो खैर बहुत प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, रेलवे में भी प्राइवेट प्लेयर्स आ रहे हैं, अब तो सरकार बेचने के मूड में है, तो प्राइवेट सेक्टर बहुत बढ़ता चला जाएगा उन जगहों पे भी जहां सरकार की मोनोपोली रही है। लेकिन ये उस जमाने का केस है जब सरकार का कंट्रोल था पूरा, कि अगर मोनोपोली सरकार ने दी है तो फिर इसका मतलब ये अथॉरिटी स्टेट है। और फिर चौथी चीज ये कि क्या राज्य का, सरकार का डीप एंड परवेसिव कंट्रोल है, क्या सरकार हावी है, सारे फैसले सरकार करती है, मैनेजिंग डायरेक्टर, चेयरमैन सरकार अपॉइंट करती है, सरकार उन्हें हटा सकती है।
और पांचवी चीज ये कि क्या ये कॉरपोरेशन या अथॉरिटी ऐसे काम करती है जो नॉर्मली सरकारें करती हैं, पब्लिक इंपॉर्टेंस के काम करती है, जो गवर्नमेंटल फंक्शन से रिलेटेड है। अगर ऐसा है तो फिर ऐसी एजेंसी जो है उसको स्टेट माना जाए। और क्या ये अथॉरिटी किसी सरकार के डिपार्टमेंट से ट्रांसफर होके कॉरपोरेशन बनी है? अगर ऐसा है तो फिर ये स्टेट है। ये छह टेस्ट ले डाउन कर दिए। अब बहुत सौ को ये कंफ्यूजन है कि स्टेट बनने के लिए छह के छह टेस्ट सेटिस्फाई होने चाहिए। ये गलत अंडरस्टैंडिंग है लॉ की। एक भी टेस्ट अगर आपने सेटिस्फाई कर लिया छह में से तो आप स्टेट माने जा सकते हैं। प्राइवेट बॉडी भी जो है वो अगर एजेंसी ऑफ स्टेट है तो उसे स्टेट माना जाएगा। Star Enterprises versus City and Industrial Development Corporation of Maharashtra का case, Mahabir Action Stores versus Indian Oil Corporation का केस। प्राइवेट बॉडीज भी स्टेट हो सकती। बेसिकली टेस्ट ये है कि क्या सब्सटेंशियल फाइनेंशियल एड सरकार की है, क्या कंट्रोल सरकार का है, क्या परफॉर्मेंस सरकार के फंक्शंस जैसी है। अगर ऐसा है तो वो अथॉरिटी स्टेट है। जी फिल्म्स का केस है, बीसीसीआई इतनी पावरफुल बॉडी, दुनिया में क्रिकेट की सबसे ज्यादा रिच बॉडी, उसके बारे में कहा गया कि साहब इसमें सरकार का कंट्रोल नहीं है, इसलिए ये स्टेट नहीं है। बहुत लोग इस जजमेंट से सेटिस्फाइड नहीं है। प्रदीप कुमार विश्वास का केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, जस्टिस रूमा पाल का जजमेंट। सीएसआईआर, हजारों लोग वहां काम करते हैं। इंस्टीट्यूट ऑफ केमिकल बायोलॉजी उसका हिस्सा है, उसकी यूनिट है। क्या ये स्टेट है? जस्टिस रूमा पाल ने बड़ी अच्छी बात कही कि Article 12 इंक्लूसिव डेफिनेशन देता है कि X include, Y include, Z includes, exhaustive definition नहीं देता। अब जो मामलात स्टेट से कंपनसेशन के हुए, रुदाल शाह का केस जहां पर इलीगल डिटेंशन के लिए कंपनसेशन हुआ, नीलबती बेहरा का केस कस्टोडियल डेथ का हुआ, Article 32 के तहत कंपनसेशन दिया जा रहा है for the violation of right to life and personal liberty. State के मीनिंग के अलग अलग पैमाने हैं, उन पैमानों को समझने की जरूरत है। चिल्ड्रन सोसाइटी के सिलसिले में शीला भारसे का केस हुआ और उसमें कहा गया कि children aid society instrumentality of state है, 1987 का जजमेंट। बैंक्स के बारे में बैंक ऑफ इंडिया के केस में कहा गया कि स्टेट है, अब तो बहुत सी प्राइवेट बैंक्स बनती जा रही हैं। कॉरपोरेट सोसाइटीज के बारे में कहा गया कि ये स्टेट नहीं है। मैं समझता हूं कि Article 12 की डेफिनेशन को Supreme Court ने एक्सपेंड किया है ताकि fundamental rights की गारंटीज को एक्सपेंड किया जा सके। Fundamental rights basically state के विरुद्ध हैं। अगर स्टेट की डेफिनेशन नैरो होगी तो fundamental rights भी नैरो हो जाएंगे। अब cases like Ajay Hasia versus Khalid Mujeeb और आर डी शेट्टी, इनसे लॉ बिल्कुल सेटल हो गया है। और आखिर में एक बड़ा मुद्दा जिस पे अभी भी पूरी क्लैरिटी नहीं आई, वो ये कि क्या हमारी अदालतें स्टेट हैं? क्या हम Supreme Court और हाई कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ Supreme Court और हाई कोर्ट में writ jurisdiction में 32 और 226 में जा सकते हैं? अब देखिए, इसमें एक व्यू तो ये रहा कि साहब कोर्ट्स जो हैं वो स्टेट नहीं हैं क्योंकि वो Article 12 में मेंशन नहीं है और जजमेंट लॉ की डेफिनेशन में Article 13 में मेंशन नहीं। लेकिन अगर अमेरिका की पोजीशन लें तो रीड वर्सेस कन्वर्ट का केस है जिसमें यह कहा गया कि सारे ऑर्गन्स स्टेट के, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और judiciary fundamental rights को वायलेट कर सकते हैं और सब स्टेट हैं। हमारे यहां प्रेम कुमार गर्ग का केस था, Supreme Court के रूल्स बने Article 145 के तहत और सिक्योरिटी ऑफ कॉस्ट रिट के लिए सीपीसी के तहत यह हुआ कि मांगी गई, उसको खुद Supreme Court ने प्रेम कुमार गर्ग में कहा कि यह वॉयलेटिव है क्योंकि right to move to Supreme Court under 32 अपने आप में एक कॉर्नर स्टोन है सिविल लिबर्टीज का और उस पर कोई इस तरीके का अंकुश नहीं लगाया जा सकता। फिर ये नरेश श्रीधर मिरजाकर का बड़ा इंटरेस्टिंग केस हुआ।
बॉम्बे में हाई कोर्ट के सामने एक विटनेस ने एविडेंस दी, वो अखबार में रिपोर्ट हुई, उससे उसे कुछ नुकसान हुआ। जब दोबारा उसकी एविडेंस का मामला आया तो उसने कोर्ट से कहा कि एक ऑर्डर पास कर दें रिटर्न कि जो कुछ मैंने गवाही दी है वो अखबारों में ना आए। कोर्ट ने एक ओरल ऑर्डर तो पास किया, लेकिन रिटन ऑर्डर पास ना किया। उसके अगेंस्ट एक दूसरी बेंच के सामने बॉम्बे हाई कोर्ट में रिट में गए कि इनको इस पे रोकें, स्टे लगाएँ। हाई कोर्ट की बेंच ने कहा कि कैसे एक बेंच दूसरी बेंच के अगेंस्ट writ जुरिस्डिक्शन में सुन पाए। अपील में मैटर Supreme Court में गया, Supreme Court में भी ओपिनियन डिवाइडेड रहा। मेजॉरिटी ने तो यह कहा, पीबी गजेंद्र गटकर ने ओपिनियन लिखा कि भाई Judiciary fundamental rights के अगेंस्ट में नहीं आप जा सकते, ये नहीं कह सकते कि अदालतों ने मौलिक अधिकारों का हनन अपनी जुडिशियल वर्डिक्ट्स में किया। उससे ये पॉइंट निकल के आता है कि अगर एडमिनिस्ट्रेटिव काम हाई कोर्ट या Supreme Court ने कुछ किया है उसे चैलेंज किया जा सकता है। प्रेम कुमार गर्ग का केस बताया कि Supreme Court ने रूल्स बनाए थे, उन रूल्स को स्ट्राइक डाउन किया गया। बुधन चौधरी का केस था जिसमें इस वर्सेस State ऑफ बिहार यह कहा जा चुका था कि Article 14 का वायलेशन लेजिस्लेचर भी कर सकता है, एग्जीक्यूटिव भी और Judiciary भी। उस जजमेंट के सिलसिले में अब नरेश श्रीधर मिरजाकर के केस में Supreme Court ने कह दिया वो ऑबिटर डिक्टा था, और वो बात उन्होंने मानी नहीं और ये कहा कि Judiciary fundamental rights violate नहीं कर सकती। जस्टिस हिदायतुल्लाह ने डिसेंटिंग ओपिनियन लिखा और उन्होंने कहा यह मुमकिन है कि Judiciary भी fundamental rights वायलेट करे, Article 12 में State की डेफिनेशन एग्जॉस्टिव नहीं है, इसलिए State इंक्लूड होनी चाहिए। ए आर अंतुले का केस हुआ, R S Nayak versus A R Antule का, एक जुडिशियल एरर हो गया था। Supreme Court ने एक हाई कोर्ट जज को कह दिया ट्रायल करने के लिए। अब यह मुद्दा था कि इसे कैसे हल किया जाए। एसएलपी का रिव्यू नहीं हो सकता था, और 142 के जुरिस्डिक्शन का इस्तेमाल नहीं हो सकता था क्योंकि जस्टिस ए आर अंतुले के खिलाफ था, करप्शन में इन्वॉल्व थे। तो यह बात आई कि साहब ये मामले में कोर्ट ने रिलीफ दे दी ए आर अंतुले को। एक तरीके से यह मानना हुआ कि एक जुडिशियल एरर हुआ था, उसके fundamental rights का violation हुआ था। लेकिन लॉ ज्यादातर इस डायरेक्शन में है कि Judiciary जब जुडिशियली एक्ट कर रही है तब वो fundamental rights का violation नहीं करती, अगर वो एडमिनिस्ट्रेटिवली एक्ट कर रही है तो वो writ jurisdiction के अंडर में है। लेकिन जस्टिस गांगुली ने बड़ी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन कही और ये कहा कि साहब ये मुमकिन है कि judiciary से भी fundamental rights वायलेट हो जाएं। एडीएम जबलपुर के केस का मामला लिया गया। मैं समझता हूं कि इंडिया, और फिर अब आप देखिए प्राइवेसी के जजमेंट में ये बात मानी गई कि एडीएम जबलपुर गलत था।
अभी देखिए कि एडीएम जबलपुर के केस को प्राइवेसी के जजमेंट में एक नाइन जज बेंच ने ओवर रूल कर दिया, लेकिन ये स्मॉलर बेंच का जजमेंट लार्जर बेंच ने ओवर रूल किया है।
तो as things stand today, judiciary के fundamental rights के violation में आप तभी जा सकते हैं जब judiciary ने कोई एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिया हो। अगर कोई जुडिशियल डिसीजन लिया है तो उसके अगेंस्ट आपकी रेमेडी है अपील या रिव्यू। आपकी रेमेडी Article 32 और 226 नहीं है। मैं समझता हूं कि आपको State का जो अर्थ है Article 12 के तहत, उसके बारे में कुछ अंडरस्टैंडिंग और क्लैरिटी आ गई होगी। अगले वीडियो में हम Article 13 के बारे में बात करेंगे। Legal Awareness Web Series अगर आपको पसंद आती है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन और लाइक ज़रूर क्लिक करें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you very much.